Everyone, welcome back to my YouTube channel Sai Khushi Creations. आज के वीडियो में मैं आपको ये दिखाऊंगी कि आप करवा चौथ पूजा की चौकी किस प्रकार से उठाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। I hope आप सभी का करवा चौथ बहुत अच्छा रहेगा रहा होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर से बताएं। सबसे पहले तो आपको माता की फ़ोटो का क्या करना है, आपको माता की फ़ोटो अगर आपने ली है और एकदम सही फ़ोटो है, आप फ़ोटो को वापस उठाकर रख सकते हैं। नेक्स्ट ईयर आप इसी से पूजा कर सकते हैं। फ़ोटो वापस उठाकर कहाँ रखेंगे, मंदिर की ड्रॉवर में लाल रंग का कपड़ा बांधकर आप फ़ोटो रख सकते हैं, या फिर मंदिर में भी आप पीछे को रख सकते हैं, जैसे भी आप चाहें। इसके बाद आपको अपनी करवे का क्या करना है, अगर पीतल का करवा है तो आप उठाकर रख सकते हैं, नेक्स्ट ईयर वापस यूज़ हो जाएगा। अगर आपका मिट्टी का करवा है तो मिट्टी का करवा हर वर्ष न्यू लिया जाता है, नया ही लेना होता है। पर अगर आप चाहें, अब इस करवे का क्या करें, अगर मिट्टी का करवा लिया है तो आप ये करवा जो है इसमें पौधा लगा सकते हैं। मेरी नानी तो इसमें पौधा लगा लेती है, तो आपका करवा जो है सही चीज़ में यूज़ भी हो जाएगा। किसी भी चीज़ का आप इसमें पौधा लगा सकती हैं, छोटा सा पौधा मनी प्लांट लगा के घर में भी रख सकती हैं। इसके बाद आपको ये गेहूँ का क्या करना है, ये गेहूँ जो है ये आपको दान करने होते हैं। मिसरानी पहले ज़माने में कहानी सुनाने आती थी तो उन्हें देते थे, अब आप जो है किसी को भी दे सकते हैं। आपके घर में अगर कोई हेल्पर आती हो या मंदिर में आप जाकर दे सकते हैं। जितना भी श्रृंगार का सामान होगा वो आप किसी को दे सकते हैं, आप खुद भी यूज़ कर सकते हैं। जो भी आपने सामा-, सामान चढ़ाया, सिंदूर एटसेट्रा, वो सब आप खुद यूज़ कर लीजिए और थोड़ा बहुत किसी को बांट दीजिए। जो प्रसाद और फल होगा, इससे तो कल आपने व्रत खोला होगा, जो माता के पास होगा ये आप सब प्रसाद के रूप में खा सकते हैं। जो आपकी करवा चौथ की छन्नी होगी या जो डेकोरेटेड थाली होगी, थाली तो आप दिवाली एटसेट्रा आगे पूजा आएंगी उनमें यूज़ कर सकते हैं, और छन्नी जो है आप उठाकर रख दीजिए अगर आपने डेकोरेटेड वाली ली है। नेक्स्ट ईयर करवे, अगर स्टील का करवा है या पीतल का करवा है उसी के साथ आप रख दीजिए, नेक्स्ट ईयर यूज़ आ जाएगी। तो इसी तरीके से आपको जो है करवा चौथ की पूजा उठानी होती है। अगर आपने फ़ोटो की जगह माता का कैलेंडर लिया है तो कैलेंडर हर ईयर नया लिया जाता है, क्योंकि एक ईयर तक पेपर का कैलेंडर संभालना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अगर आप दूर रहते हैं और नया कैलेंडर नहीं ले सकते नेक्स्ट ईयर, तो आप उसे अच्छे से संभाल कर स्ट्रेट करके रख दीजिए, वरना आप जो है कैलेंडर का विसर्जन कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, मेरे चैनल Sai Khushi Creations को ऐसे और वीडियोस के लिए ज़रूर से सब्सक्राइब करें। Thank you very much for watching. Please like, share and subscribe. Thank you.